हालो फ्रेंज मैं हूँ कमल और आप सब का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल कमल विल्डमाट में दोस्तो इस वीडियो में हम लोग PVC पाइप और फिटिंग को जॉइन करने वाली चिपकाने वाली solvent cement के बारे में बात करेंगे कि solvent cement कितने परकार का होता है और हमें अपने घर के लिए कौन से परकार का solvent cement लगाना चाहिए और इसके rates के भी बारे में जानेंगे तो चलिए बढ़ते हैं topic की ओर दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे कि solvent cement कितने परकार का होता है तो basically solvent cement तीन प्रकार का होता है पहला UPVC या फिर PVC solvent, दूसरा CPVC solvent और तिसरा इसी केटेगरी में lubricant को भी सामिल किया गया है जिसमें friends UPVC solvent याने PVC solvent ऐसा solvent होता है जिसमें 90% components PVC याने UPVC के ही होते हैं याने कि इस प्रकार के solvent cement को बनाने के लिए PVC का ही 90% इस्तेमाल किया जाता है UPVC या PVC solvent basically white color या फिर निला color का आपको देखने को मिलेगा वहीं बात करें CPVC solvent की तो CPVC solvent पिले color का solvent होता है और इसको बनाने के लिए 70-80% CPVC components का ही use किया जाता है वहीं अगर बात करें lubricant की तो lubricant basically चिपचिपा एक मखन जैसा दिखने वाला material होता है जो की white color का होता है और grease के समान ये काम में लाया जाता है जैसे कि मसीनों में चिकनाहट के लिए grease का use किया जाता है वैसे ही SWR ring fit pipe में चिकनाहट के लिए grease का इस्तमाल किया जाता है अब बात करते हैं दोस्तों इन सभी solvent cement को कौन-कौन से pipe में use किया जाता है सबसे पहले बात करते हैं PVC याने UPVC solvent की तो एक चीज़ आपको clear कर देता हूँ UPVC solvent और PVC solvent दोनों में कोई difference नहीं होता या same component से मिलकर बना होता है जिसको आप चाहें तो UPVC pipe में इस्तमाल कर सकते हैं और आप चाहें तो PVC pipe याने SWR pipe और rigid pipe दोनों में इस्तमाल कर सकते हैं बट UPVC और PVC pipe को भूल कर भी CPVC pipe में मत लगवाना क्योंकि PVC pipe याने UPVC pipe किसी भी company का हो चाहें कितने भी बड़े ब्रांड का हो वह weak रहता है उसकी जो bonding capacity है वह थोड़ा सा weak होता है एस compare to CPVC solvent cement PVC और UPVC solvent cement 59 ml, 273 ml, 118 ml और 1 liter तक के size में आपको market में देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं दोस्तों CPVC solvent की कि CPVC solvent को हम कहा कहा इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों CPVC solvent especially CPVC pipe और fitting को आपस में join करने के लिए design किया गया होता है क्योंकि CPVC solvent में 80% components यानि raw materials CPVC को ही इस्तमाल किया जाता है CPVC solvent सबसे strong joint देने वाला solvent cement होता है pipe fitting में CPVC solvent को आप CPVC pipe और अच्छी quality वाली अच्छी brand के UPVC pipe में भी इस्तमाल कर सकते हैं यह CPVC pipe में तो काफी अच्छा joint देता ही देता है क्योंकि वह उसी के लिए बना रहता है और साथ-साथ यह UPVC pipe जिनकी quality अच्छी होती है उसमें भी आप CPVC को इस्तमाल कर सकते हैं CPVC solvent को इस्तमाल कर सकते हैं UPVC में भी यह अच्छी joint देती है इसमें एक चीज बोलना चाहूंगा दोस्तों अगर आप कोई भी कमपनी का CPVC pipe और fitting खरीद रहे हैं तो कोशिस यह करिएगा उसी कमपनी का CPVC का solvent cement भी आपको खरीदना चाहिए CPVC solvent 118 ml 237 ml 473 ml और 946 ml तक के size में आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं दोस्तों लूब्रिकेंट को कहां कहां इस्तमाल किया जाता है लूब्रिकेंट का use दोस्तों basically SWR ring fit pipe को आपस में joint करने के लिए use किया जाता है इसमें एक confusion मैं आपको clear कर देना चाहता हूं दोस्तों जीस परकार CPVC और PVC pipe का solvent होता है वह pipe और fitting को आपस में joint बनाता है वैसा joint lubricant में आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि lubricant grease जैसा material होता है यह चिकनाहट ही आपको देगा और lubricant pipe और fitting को आपस में चिपकाता नहीं है इसको हम ऐसे समझ सकते हैं दोस्तों जैसे कि grease का इस्तमाल मसीनों में चिकनाहट के लिए use किया जाता है वैसे ही ring fit hwr pipe और fitting में चिकनाहट के लिए lubricant का इस्तमाल किया जाता है lubricant का इस्तमाल करके ring fit hwr pipe और fitting को आसानी से आपस में पूस किया जा सकता है और उसको fitting किया जा सकता है lubricant 100 ml, 200 ml और 500 ml तक के size में आपको market में देखने को मिल सकता है बात करें इनके rates की दोस्तो के कौन सा solvent cement महंगा होता है और कौन सा solvent cement सस्ता होता है तो UPVC और PVC pipe का solvent होता है वह काफी सस्ता होता है as compared to CPVC solvent याने कि CPVC solvent सबसे जादा महंगा solvent होता है और वहीं अगर बात करें lubricant की तो lubricant भी एकदम सस्ता होता है अंत में यही बोलना चाहूंगा दोस्तों, अगर आप जिस भी company का pipe fitting खरीद रहे हैं, कोशिस करियेगा उसी company का ही solvent cement इस्तमाल करें, चाहे वह UPVC का solvent cement हो, चाहे वह CPVC का solvent cement हो, जिस भी company का आप pipe fitting पर्चेस करते हैं, उसी company का ही आपको solvent cement पर्चेस करना चाहिए, यह था दो कि नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन फ्रेंड्स